अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डार रूफ और आज हम दसवीं जमात के उर्दू सेक्शन से पढ़ने जा रहे हैं, जो गज़ल पोर्शन में आता है हिस्से शार में, फ़ानी बदायूनी का। पहले हम पढ़ेंगे उसके ज़िंदगी के मुतल्लिक, फिर हम उसके अशार पढ़ेंगे, उसकी गज़ल पढ़ेंगे और उनको तशरीह करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आपकी जो टेक्स्ट बुक है उस पे सफ़ा नंबर 140 पे फ़ानी बदायूनी का चैप्टर है, तो आप वहीं पे जाइए और वहाँ से जो मैं पढ़ रहा हूँ वहीं पे आप नोट करके लिखिए, रखिए कि मीनिंग्स क्या है, तब जाके हम गज़ल पे पहुँचेंगे फिर आगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शौकत अली खान नाम पहले शौकत और बाद में फ़ानी तखल्लुस इख्तियार किया। शौकत अली खान नाम, जो फ़ानी बदायूनी का नाम था, असली नाम क्या था उसका? शौकत अली खान। पहले शौकत और बाद में फ़ानी तखल्लुस इख्तियार किया। माने तखल्लुस, शौकत तो नाम था और तखल्लुस क्या था इनका? फ़ानी। फ़ानी बदायूनी का तखल्लुस था फ़ानी। पहले नाम क्या था असली? शौकत अली खान। ठीक। इनकी जो विलादत हुई वो कब हुई? तेरह सितंबर अठारह सौ उनासी ईस्वी को कस्बा इस्लाम नगर ज़िला बदायूं में पैदा हुए। ये जो शौकत अली ख़ान थे, इनकी विलादत कहाँ पे हुई? एक कस्बा है, एक शहर है इस्लाम नगर, जो कि ज़िला बदायूं में आता है, वहीं पे तेरह सितंबर सितंबर को इसकी विलादत हुई। उनके वालिद मोहम्मद शुजात अली ख़ान इंस्पेक्टर पुलिस थे। जो इनके वालिद साहब थे वो पुलिस में काम, पुलिस महकमे में काम करते थे बहैसियत इंस्पेक्टर। फ़ानी ने दस्तूर ज़माना के मुताबिक इब्तिदाई तालीम मकतब मकतब में हासिल की। जो ये फ़ानी था, इसने अपनी इब्तिदाई तालीम कहाँ से हासिल की? दस्तूर के मुतल्लिक, मतलब जो उस टाइम तरीक़े अमल था, जो उस टाइम रिवाज था, जैसे पहले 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 हम प्राइवेट स्कूलों में ज़्यादातर नहीं जाते थे, या उसने इब्तिदाई तालीम कहाँ से हासिल की? मकतब से हासिल की। अठारह सौ सतानवे में एंट्रेंस दसवीं क्लास का इम्तिहान पास किया। अठारह सौ सतानवे में इसने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया दसवीं जमात का और वो पास किया। 1901 में बरेली कॉलेज बरेली से बीए पास करने के बाद मुलाजमत इख्तियार की। फिर बरेली कॉलेज से 1901 में इसने बीए यानी बैचलर ऑफ आर्ट्स का इम्तिहान पास किया।
और फिर बाद में मुलाजमत भी इख्तियार की। कुछ अरसे तक मुदर्रिस रहे। कुछ अरसे तक मतलब कुछ टाइम के लिए ये मुदर्रिस मुदर्रिस मतलब तालीम देने वाला या जिसको हम उस्ताद बोलते हैं, जो दर्स देता हो। बाद में डिप्टी इंस्पेक्टर मदारिस हो गए और बाद में इसको मदारिसों का क्या बनाया, मदारिस का क्या बनाया गया? डिप्टी इंस्पेक्टर। लेकिन जल्द ही मुलाजमत तर्क तर्क करके कानून की तालीम हासिल करने के लिए एम ए ओ कॉलेज, जो कि मौजूदा मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में दाखिल हो गई। ठीक, फिर लेकिन जल्द में मुलाजमत तर्क करके डिप्टी इंस्पेक्टर की मुलाजमत इसने तर्क तर्क मतलब छोड़ दी, करके कानून की तालीम हासिल की और फिर किस में चले गए? लॉ की ये तालीम पढ़ने लगे। कहाँ से पढ़ी वो? एम ए ओ कॉलेज, जो कि आज अलीगढ़ मुस्लिम कॉलेज है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, उसका पहला नाम क्या हुआ करता था? एम ए ओ कॉलेज। वहीं से इसने अपनी कानून की तालीम हासिल की। यहाँ से 1905 1908 में एल एल बी की डिग्री हासिल की और 1908 में इसने एल एल बी की डिग्री हासिल यहीं से हासिल की। इसके बाद लखनऊ आकर अटारा बरेली में बदायूं में वकालत की। फिर इसके बाद लखनऊ आकर फिर इसके बाद ये लखनऊ, आगरा और अटारा और बरेली और बदायूं में वकालत करने लगे, मतलब वहाँ पे उसने वकालत की। लेकिन फ़ानी को वकालत में दिलचस्पी न थी, मगर इसको मतलब वकालत करने में कोई दिलचस्पी या इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए इस पेशे में उन्हें कामयाबी नसीब न हुई। हालाँकि इसने वकालत थोड़ी देर के लिए, कुछ अरसे के लिए की, मगर इसमें इसने कामयाबी हासिल नहीं की, क्योंकि इसमें, इस काम में, इस शोबे में फ़ानी की कोई दिलचस्पी न थी। 1932 में महाराजा किशन प्रसाद शाद की दावत पर दरबार से वाबस्ता रहने के साथ साथ वो हैदराबाद के मास्टर हो गए। फिर 1932 में महाराजा किशन प्रसाद शाद की दावत पर दरबार से वाबस्ता रहने, फिर जो ये कृष्ण ये प्रसाद शाद की दावत मतलब उस उसको दावत दी गई थी फ़ानी को, इसने दावत दी थी और वह वहाँ से उसके दरबार से वाबस्ता रहने के साथ साथ उसने हैदराबाद से हैदराबाद के मास्टर हो गए, मतलब वहाँ पे वो टीचर टीचर की मतलब शोब टीचर का दर्जा उसने पाया या वो उस्ताद बन गए। फ़ानी के आखिरी अयाम बड़ी उसरत, तंग दस्ती और परेशानी में गुजरी। जो फ़ानी साहब था उसकी जो आखिरी अयाम, ज़िंदगी के जो लास्ट पल होते हैं उनको आखिरी अयाम कहते हैं, बड़ी उसरत, उसरत मतलब गरीबी या तंग दस्ती में, गुर्बत में उनका जो आखिरी आयाम थे, उनके आखिरी आयाम थे, वो गुर्बत में कट गए और तंगदस्ती मतलब ज़्यादा गरीब, ज़्यादा अमीर, ये खाने के लिए नहीं होती थी चीज़ें, तंगदस्ती थी और परेशानी में गुज़री। जो गरीब होता है, ज़ाहिर सी बात है, वो परेशानी, उसकी ज़िंदगी जो है वो परेशानी में में ही गुज़रती है। उनकी सेहत रोज़ ब रोज़ गिरती गई और उनकी सेहत जो दिन ब दिन क्या कमज़ोर होती गई मतलब उनका सेहत अब बिगड़ने लगा। बिल आखिर सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस सौ इकतालीस को वतन से सैकड़ों मील दूर हैदराबाद में इस जहान फ़ानी को अलविदा कहा और दयार गैर में सुपर्द खाक हुए। और लास्ट पे बिलाखिर मतलब आखिरकार सत्ताईस अगस्त 1941 को वतन से अपने अपने जहाँ पे ये रहते थे उस वतन से सैकड़ों मील दूर, सैकड़ों मील दूर मतलब हंड्रेड किलोमीटर्स में मतलब टू हंड्रेड हो गए, three hundred, hundreds of kilometre दूर हैदराबाद में हैदराबाद में एक जगह है जहाँ इस जहानी फ़ानी, इस जहानी फ़ानी मतलब ये जो ये दुनिया है ये किसी की नहीं है, ये क्या है, ख़त्म होने वाली दुनिया है। जहानी फ़ानी मीन्स इटरनल या ख़त्म होने वाली दुनिया को अलविदा कहा। अलविदा मतलब इस दुनिया से रुखसत हो गए। और दियारी गेर में सुपर्द खाक हुए। दियारी गे गेर मतलब किसी दूसरे मुल्क में या किसी दूसरे वतन में सुपर्द खाक हुए मतलब मिट्टी के हवाले या दफन किए गए। फ़ानी को शायरी को का शौक़ बचपन से ही था और फ़ानी को जो शायरी का शौक़ था वो बचपन से ही था। वकालत में इनका इनकी कोई दिलचस्पी नहीं थी, मगर शायरी का शौक़ इनको बचपन से ही था। पहली गज़ल अठारह सौ अठारह सौ नब्बे में यानी ग्यारह साल की उम्र में कही। जो पहली गज़ल इन्होंने कही है वो अठारह साल की उम्र में इन्होंने कही है। वालिद शायरी के ख़िलाफ़ थे। जो इनके वालिद साहब थे वो इन उनके इनके फ़ानी के शायरी करने के ख़िलाफ़ थे, इसलिए फ़ानी छुप कर शार लिखते कहते थे। इसलिए फ़ानी को चुप चुप के अपने शार लिखने या कहने पड़ते थे। वो किसी उस्ताद से अपने कलाम पर इसलाह भी न ले सके। वो किसी उस्ताद से उसने ये जो गज़लें लिखनी शुरू की या शायरी शुरू की, उसने किसी भी उस्ताद से इसलाह मतलब मशवरा नहीं लिया। ज़्यादातर कलाम तलफ़ हो गया और ज़्यादातर कलाम उसका क्या हो गया, गायब होना। गायब होना मतलब तलफ़ जो है, तलफ़ हो गया मतलब वो गायब ही हो गया, डिसअपियर। ओके, जो कुछ बचा वो बाकियात फ़ानी के नाम से शाया हुआ और जो बचा था, जितना तर्क नहीं हुआ, जो बकाया था उसका शार कुछ बचा था, बाद में एक और मजमुआ।
अरफानियात अरफानियात फ़ानी के नाम से मंज़र आम पर आया। फिर जो ये बचा कुछ एक कुछ शायर थे उसके, वो फिर किस नाम से मशहूर हुए? अरफानियात फ़ानी। ठीक, फ़ानी का शुमार उर्दू के मुमताज़ गज़ल गो शायर शोरा में होता है। और फ़ानी का शुमार जैसे बाकी है, मीर तकी मीर है, गालिब है, शाद है, फ़िराक गोरखपुरी है, इसी तरीके से फ़ानी का नाम भी मुमताज़ गज़ल गो, मुमताज़ जो मशहूर गज़ल गो है, उन शोरा में नाम इनका भी आता है। उनकी शायरी में आला दर्जे की फ़नकारी पाई जाती है। उनकी शायरी, फ़ानी की शायरी जो है, उसमें बहुत सा मतलब एक वो हुनर है जिससे वो अपने अपने मतलब सुनने वाले को मुतमईन कर सके। एहसास की शिद्दत, ख़याल की गहराई और दर्द अंगेज़ी उनके शार की नुमायाँ खसूसियात है। फ़ानी के शारों में वो गहराई, ख़याल की गहराई मतलब डीप कंसेप्ट पाया जाता है और दर्द अंगेज़ी दर्द अंगेज़ी मतलब इनके शारों में ज़्यादातर दर्द पाया जाता है। फ़ानी ने हुस्न इश्क को भी मौजू बनाया और तसव्वुफ़ तसव्वुफ़ व मारिफ़त के मज़ामीन भी नज़म किए। फ़ानी साहब ने हुस्न इश्क हुस्न इश्क मतलब किसी के हुस्न पे बात करना या किसी के इश्क में, किसी के मोहब्बत में या किसी के मतलब हुस्न में बात करना, उसको भी इसने मौजू बनाया। और तसव्वुफ़ मारिफ़त, तसव्वुफ़ होता है ज़्यादातर जिसको हम बोलते हैं सूफ़िज़्म, व मारिफ़त जिसमें अल्लाह ताला की याद की जाए या उसकी, उसके बारे में लिखा जाए, उन पे भी इन्होंने नज़म लिखे या नज़म किए मतलब उन पे भी इन्होंने शार लिखे। लेकिन उनका असल मौजू गम हयात था, मगर इन फ़ानी साहब का जो असल मौजू था वो क्या था? गम हयात। मतलब गम हयात मीन्स हयात किसको बोलते गम हयात होता है, हयात बोलते हैं हम किसी ज़िंदा चीज़ को, और गम मीन्स उदासी। गम हयात यानी जो किसी के ज़िंदगी ज़िंदगी में सॉरोज़ होते हैं या गम होते हैं, उस पर उसने बहुत सारे शार लिखे हैं। इनके अशार की आम फ़िज़ा रंजो अलम, यासो हिरमा और नाकामी व नामुरादी से इबारत है। और उनके अशार जो है, उनकी जो उन्होंने शार लिखे हैं कि आम फ़िज़ा रंजो अलम, ज़्यादातर किस पे? रंजो अलम मतलब उदासी पे, गम पे। यासो हिरमा, यासो हिरमा, यास बोलते हैं नाउमीदी को या जो वो टेरर होता है या दहशत जैसा किसी चीज़ में, ठीक। यास मीन्स नाउमीद, वह हिरमा, हिरमा भी क्या होता है? मायूसी। और नाकामी मतलब नाकामी तो पता ही है, वह नामुरादी, नामुरादी जब किसी से मुराद रखते हैं और वो ना मिलता हो, उसको बोलते हैं नामुरादी से इबारत हैं। इसी पे, इन चीज़ों पे, इन मौज़ूआत पे इसने अपने शार लिखे हैं।
मौत उनके यहाँ एक महबूब की हैसियत रखती है। मौत उनके यहाँ मतलब मौत को वो क्या समझते थे? महबूब की हैसियत। महबूब की मतलब जिससे प्यार हो, ठीक। वो उसे अपनी ज़िंदगी के सारे दुखों का इलाज समझते हैं। मैंने पहले ही बोला था वो ज़्यादातर शायर मौजू उसका क्या रहता था? गम हयात। मीन्स जो ज़िंदगी के दुख थे उसके, वो उसका इलाज क्या समझता था? मौत, ठीक। इस खुसूसियात की बिना पर अक्सर फ़ानी को यासियात का इमाम कहा जाता है। इसी खुसूसियत, किस खुसूसियत पर इसको क्या यासियात का इमाम क्यों कहा जाता था? क्योंकि ये अपनी ज़िंदगी के दुखों का इलाज, ज़िंदगी के दुखों का इलाज जो है वो ये मौत को समझता था। अब हम हम नेक्स्ट लेक्चर में इसके गज़ल की तशरीह करेंगे इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।